सो गाइस, अब Redmi का टीवी भी लॉन्च हो चुका है, मतलब Mi का टीवी तो पहले से था, अब Redmi TV भी आ गया है। सो बहुत कंफ्यूजन हो गई होगी आपको, तो आज इसलिए मैं इन दोनों को कंपेयर करूंगा और आपको बताऊंगा कि क्या Redmi TV अच्छी है या Mi TV अच्छी है, क्या डिफरेंसेस क्या हैं। तो शुरू करने से पहले ये जो लाल बटन है दबा दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा अगर वीडियो अच्छे लगे। तो चलिए चलते हैं। तो सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट होता है टीवी में डिस्प्ले कैसा है और साउंड कैसा है। तो ऑडियो और वीडियो की बात करते हैं तो दोनों में ही आपको 50, 55 इंच और 65 इंच वर्जन मिल जाएंगे और सारी 4K TVs हैं। सो आपको यहाँ पे मिलेगा HDR10 आपका Mi TV में, जबकि आपको Redmi TV में मिल जाएगा Dolby Vision HDR10, HDR10 Plus, HLG, जो कि बहुत ही अच्छा है यार। और दोनों में आपको विविड पिक्चर इंजन मिल जाता है और दोनों में ही आपको MEMC मिल जाता है, जिसमें कि आपका जैसे 30 फ्रेम्स पर सेकंड आ रहा है तो वो 60 फ्रेम्स पर सेकंड बना देगा खुद। सो ज़्यादा अच्छी क्वालिटी आपको मिलती है व्यूइंग में, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें कि कलर गैमेट कितना है तो वाइट कलर गैमेट NTSC 88% है आपका Mi TV में, जबकि Redmi TV में 85% है, ठीक है, ऊपर नीचे है। बट सबसे बड़ी बात आती है DCI P3 colour gamut Mi TV में है ही नहीं, Redmi TV में है तो DCI P3 colour gamut 92% है, जो कि ज़्यादा कलर्स देगा तो ज़्यादा अच्छी क्वालिटी आएगी आपकी। उसके बाद अगर हम बात करें कि स्पीकर्स क्या हैं तो 20 वॉट के स्पीकर मिल जाते हैं, मतलब 10-10 वॉट्स के दो Mi TV में, जबकि Redmi TV में आपको 15 वॉट्स के हो गए हैं अब, तो 30 वॉट्स के टोटल स्पीकर्स हो गए हैं। सो ठीक है, और दोनों में डॉल्बी ऑडियो DTS HD मिल जाता है। बट आपको Redmi TV में DTS Virtual X भी मिल जाता है, जिसमें आपको होम थिएटर जैसा ऑडियो देगा, वो दो स्पीकर से ही। इतना अच्छा नहीं आने वाला, ऑनेस्टली बता रहा हूँ, बस ठीक है, दे दिया है। और आपको डॉल्बी एटमॉस भी मिल सकता है, बट पास थ्रू, मतलब EARC के HDMI port में, तो आपको पास थ्रू से अगर आपका डॉल्बी एटमॉस का साउंड बार है सर्टिफाइड, तो आपके उसमें डॉल्बी एटमॉस आ जाएगा अगर आप टीवी से कनेक्ट करेंगे। सो अब बात करते हैं हार्डवेयर की, तो दोनों में आपको 64 बिट का क्वाड कोर CPU मिल जाएगा A55। अब ये मीडियाटेक है कि एमलॉजिक है, ये क्लेरिफाई नहीं किया गया है। उसके बाद बात करें GPU की, तो माली 470 MP3 GPU मिल जाता है आपको Mi TV में, जबकि Redmi TV में आपको मिलता है माली G52 MP2 GPU। उसके बाद 2-2 GB की रैम मिल जाती है दोनों में ही, और दोनों में ही आपको स्टोरेज 16 GB का मिल जाता है। बट आपका Mi TV में 50 और 55 इंच में सिर्फ 8 GB का स्टोरेज है, जबकि Redmi TV में 16 GB ही है, सब कुछ सेम है। उसके बाद बात करें टेबल टॉप स्टैंड आपको बॉक्स में मिलता है, और आपको अगर वॉल माउंट लेना है तो 499 रुपीज़ का अलग से आपको खरीदना पड़ेगा, जो कि आपको मी स्टोर पे ही मिल जाएगा। सो अब बात करते हैं सॉफ्टवेयर की, तो Mi TV में आपको मिलता है एंड्रॉयड TV 9, जबकि आपको Redmi TV में सबसे लेटेस्ट अभी तक का वर्जन एंड्रॉयड TV 10, जो कि ज़्यादा अच्छा है, और पैच वॉल आपको दोनों में मिल जाता है। Google Play Store, Google Assistant और Chromecast built in, Miracast वगैरह दोनों में मिल जाता है। ब्लूटूथ 5.0 है दोनों में ही, वाईफाई दोनों में ही 2.4 GHz, 5 GHz है। बट आपका Redmi TV में आपको मिल जाता है 2x2 का मीमो, मतलब कि मल्टीपल इनपुट मल्टीपल आउटपुट, तो आपको ज़्यादा अच्छे वाईफाई सिग्नल्स मिलेंगे Redmi TV में। उसके बाद बात करें डेटा सेवर मोड दोनों में है, और आपका Redmi TV में एक्स्ट्रा है ऑटो लो लेटेंसी मोड, जो कि आपको Mi QLED TV में दिखाई दिया था, तो ज़्यादा अच्छा आपका लेटेंसी होएगा। लाइक अगर आप कोई कंसोल भी अगर PS5 भी लगाते हैं इसके साथ, तो 5 मिली सेकेंड का आपको लेटेंसी मिल जाएगा 4K में 60 FPS पे। सो काफ़ी अच्छी चीज़ है ये। सो अब बात करते हैं पोर्ट्स की, तो दोनों में ही आपको AV port मिल जाता है, मतलब 3 तारे लगती है, रेड, येलो और वाइट, और एंटीना का पोर्ट मिल जाता है। USB 2 मिल जाते हैं आपको, ईथरनेट का एक पोर्ट मिल जाता है लैन के लिए। उसके बाद बात करें अगर हेडफोन जैक मिल जाता है जो कि 3.5 mm का है, SPDIF मिल जाता है आपको, और आपको HDMI के पोर्ट मिल जाते हैं। बट Mi TV में आपको HDMI 2.0 मिलेगा, जिसमें कि 3 पोर्ट्स हैं HDMI के, जिसमें 2 तो नॉर्मल हैं और एक में ARC है, जबकि Redmi TV में आपको 3 HDMI port मिलेंगे 2.1 के है, जिसमें कि आपको एक EARC मिलेगा और 2 नॉर्मल मिलेंगे। सो ये काफ़ी अच्छा हो जाता है और आप कंसोल वगैरह लगा के काफ़ी अच्छी बैंडविड्थ से खेल सकते हैं। और इसमें आपको अगर IR cable, मतलब आप सेटअप बॉक्स यूज़ करते हैं तो आपको सेटअप बॉक्स को इंटीग्रेट करना है पैच वॉल के साथ, तो IR cable अलग से खरीदना पड़ेगा, वो आपको 249 रुपीज़ की मिल जाएगी सेपरेटली। कंटेंट की बात करें तो दोनों सेम ही है, पैच वॉल ही है, सेम ऐप्स है, सेम सब कुछ है, सारा कुछ सेम ही रहेगा, बस OS का डिफरेंस है, बट आपको इतना फ़र्क नहीं पता चलेगा, सेम ही है, मतलब Android 9 हो चाहे 10 हो, सेम ही है, कोई डिफरेंसेस ऐसा विजुअली चेंज नहीं हुआ है। सो अब बात करते हैं टीवी रिमोट की, तो दोनों में सेम ही रिमोट है, बट अभी जो Redmi TV का जो नया आ रहा है रिमोट, उसमें आपको 2-4 सेटिंग्स मिल जाती है, जैसे क्विक वेक, तो जल्दी आप टीवी स्टार्ट कर सकते हैं, और क्विक म्यूट, तो म्यूट कर सकते हैं, जो कि म्यूट बटन है नहीं टीवी में रिमोट में, और आपका क्विक सेटिंग्स भी आ सकती है, अगर आप पैच वॉल वाला आइकन दबाएंगे, मी वाला आइकन, तो भी आ सकती है। सो सेम ही सेम है, और ये अपडेट्स आएंगे इवेंचुअली Mi TV में भी, बट टाइम लगेगा। और आप अपनी टीवी को स्मार्टफोन से भी कंट्रोल कर सकते हैं। जी हाँ, आप ऐप्स डाउनलोड कर सकते हैं टीवी के, जैसे कि मी रिमोट का ऐप आता है जो कि Xiaomi का ही है खुद का, उससे भी आप टीवी कंट्रोल कर सकते हैं, या फिर आप एंड्रॉयड टीवी का रिमोट आता है उससे भी आप टीवी कंट्रोल कर सकते हैं स्मार्टफोन से ही, बट आपका सेम वाईफाई पे कनेक्शन होना चाहिए दोनों ही। सो अब बात करते हैं प्राइस की, तो Mi TV में आपको 50 इंच मिल जाएगा 34,999 का। उसके बाद बात करें अगर Redmi TV में 50 इंच लेने जाएंगे तो आपको मिल जाएगा 32,999 का। Mi TV में 55 इंच लेने जाएंगे तो आपको मिल जाएगा 39,999 का, जबकि Redmi TV में आपको मिल जाएगा 55 इंच 38,999 का। Redmi TV Mi TV में आपको मिल जाएगा 65 इंच, आपको मिल जाएगा 54,999 का, जबकि Redmi TV में आपको मिलेगा 65 इंच 57,999 का। थोड़ा सा महंगा है यहाँ पे Redmi TV 65 inch, but आपको ज़्यादा स्पेक्स अच्छे मिल रहे हैं और ज़्यादा अच्छी चीज़ें हैं, मतलब कि फ्यूचर प्रूफ है। और एक और चीज़ आपको बता दूं, बिल्ड क्वालिटी में बहुत डिफरेंस है। Redmi TV में प्लास्टिक बिल्ड है, जबकि आपका Redmi जो Mi TV थी 65 इंच वो पूरी मेटल बॉडी थी, तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी थी, बट थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ चलता है क्योंकि ये फ्यूचर प्रूफ है Redmi TV, सो ठीक है। और प्राइस ज़्यादा इसलिए है क्योंकि अभी Xiaomi ने बताया था कि पोस्ट कोविड, मतलब कोविड के बाद से थोड़ा दिक्कत चल रहा है डिस्प्ले यूनिट्स में, तो इसलिए थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा है। ऑब्वियसली कम होएगा तो प्राइस ज़्यादा हो जाएंगे स्टॉक में।
तो अगर बात करें अवेलेबिलिटी की तो आपको Mi TV available है 24/7 फ्लिपकार्ट और अमेजोन पे, बट अभी Mi TV 65 inch out of stock चल रहा है, पता नहीं कब आएगा वापस, let's see. और Redmi TV आपको 26 मार्च को 12 बजे फर्स्ट टाइम सेल पे जाएगा, आपके अमेजोन पे आप जाके खरीद सकते हैं। प्लस ICICI का 2000 का फ्लैट डिस्काउंट मिल रहा है आपको, तो अगर आप ICICI credit card use करेंगे तो आपको 2000 डिस्काउंट मिल जाएगा। सो काफ़ी अच्छी डील्स हो जाएंगी यार ये तो, वैसे मतलब प्राइस बहुत अच्छी रखी है। और अगर आपको चाहिए तो लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो अगर आप वहाँ से जाके कुछ भी खरीदेंगे तो चैनल को हेल्प होएगी। सो अब हम बात करते हैं मेरे ओपिनियन की, तो मैं आपको बता दूं कि बहुत ही अच्छी टीवीज़ निकाली है, मतलब एक रिफ्रेश चाहिए था क्योंकि अपडेट होती रहती टेक्नोलॉजी, वैसी अपडेट हो चुकी है। मी टीवीज़ में इतना अपडेट नहीं आया, जब बस मी QLED TV जो लॉन्च हुई थी उसमें ये सारे अपडेट देखे गए थे, HDMI 2.1 और this and that, जो कि अभी तक मी टीवीज़ में रिफ्रेश नहीं आया है। तो उस चीज़ में ये काफ़ी अच्छा है Redmi TV और काफ़ी अच्छी प्राइस पे निकाला गया है। तो मेरे तरफ से हैट्स ऑफ है, मतलब आप जा सकते हैं 50, 55 इंच या 65 इंच। और मैं खुद Mi TV 4 Pro use कर रहा हूँ बहुत टाइम से, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से चल रही है, एकदम बढ़िया चल रही है। वो तो पतले वाली जो पैनल था ना वो है एकदम मस्त वाला, तो कोई दिक्कत नहीं आ रही। 2018 से यूज़ कर रहा हूँ, 2 साल हो गए, मस्त चल रहा है सब कुछ, स्पीकर वीकर सब सही है, तो आप ले सकते हैं इस तरह से, मतलब एक तरह का कस्टमर रिव्यू दे रहा हूँ मैं आपको। सो नो डाउट ले सकते हैं। और अगर मैं बोलूँ कि Mi QLED TV 54,999 की है और ये आपकी 65 इंच की है, तो ये साइज़ का डिफरेंस है, तो वो आपके ऊपर, अगर आप 55 इंच में आप QLED TV लेंगे तो ऑब्वियसली क्वालिटी आपको ज़्यादा अच्छी मिलेगी as a panel, but size छोटा हो जाएगा, तो अगर आपको बड़ी चाहिए तो बड़ी लीजिए। सो मेरे ख्याल से इतना ही बोलने का था। और मैं आपको बता दूँ, ये जो सोनी, LG और सैमसंग है ना, ये लोग बड़े प्लेयर्स हैं और ये एक्चुअल में क्वालिटी दे रहे हैं, तो आप इन कंपनीज को प्लीज़ LG, Samsung, Sony से कंपेयर मत कीजिए, they are far better. और प्रेजेंटेशन के टाइम, लॉन्च इवेंट के टाइम भी ये लोग कंपेयर कर रहे थे Xiaomi लोग सोनी, LG, Samsung के साथ, कहीं से भी कंपेयर नहीं हो सकता। वो 90,000, 1 लाख ले रहे हैं ना, तो कोई रीज़न की वजह से ले रहे हैं, वो क्वालिटी दे भी रहे हैं। आज मेरे पास भी सैमसंग LED TV है जो कि 3D है, बट वो एक्चुअल में आज भी पिक्चर क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है उसकी मेरी Mi LED TV 4 Pro से। सो ये मैं आपको बोल सकता हूँ पूरे अच्छे तरीके से। सो that's it दोस्तों, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी वीडियो। और भी मैं टीवी की वीडियोस बना चुका हूँ और मी QLED TV की वीडियो देखनी है तो आप यहाँ जाके देख सकते हैं। और भी इंटरेस्टिंग सेटअप बॉक्स वगैरह सब कुछ की आपकी मतलब जो यूज़ होता है स्मार्ट टीवी के लिए, वो सारी वीडियोस आपको आई बटन में मिल जाएगी, जाके जरूर देख लीजिएगा। Thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। सब्सक्राइब आपने कर ही लिया होगा, लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा अगर वीडियो अच्छे लगे। आज के लिए बस इतना ही, टाटा बाय बाय।